एक तरफ तो यूपी बोर्ड की सरकार हमेशा यह कहती आ रही है कि परीक्षा की उसकी सारी तैयारियां पूरी हैं और हर स्टूडेंट को अपनी पढ़ाई की तैयारी करनी चाहिए चूँकि परीक्षाएं होंगी, और साथ-साथ में वह ऐसे भी क्रियाकलाप करती जा रही है जिससे परीक्षार्थियों अर्थात स्टूडेंट्स का बिल्कुल भी मन पढ़ाई में ना लगे। चूँकि एक बड़ी अपडेट आ चुकी है इसीलिए मैं ऐसा कह रहा हूँ। अभी सुबह की वीडियो में हमने आपको बताया कि दिनेश शर्मा जी ने कहा था कि परीक्षा की पूरी तैयारी कंप्लीट हो गई है और एक ही महीने में परीक्षा करा करके रिजल्ट भी दे दिया जाएगा। और इसके बाद आप देखते हैं कि एक बड़ा आदेश जारी होता है, उस आदेश पे चर्चा करेंगे। तो सन 2021 के कक्षा 12 के परीक्षार्थियों के प्री बोर्ड परीक्षा एवं उनके साथ साथ कक्षा 11 के छमाही एवं वार्षिक परीक्षा के प्राप्तांक व पूर्णांक परिषद की वेबसाइट पर अपलोड कराए जाने के संबंध में आदेश जारी हो चुका है। तो अब आप स्वयं सोच सकते हैं कि ये कैसा आदेश है। अगर आप कक्षा 12 की परीक्षा करवाना चाह रहे हैं तो कक्षा 12 के प्री बोर्ड परीक्षा के अंक तथा कक्षा 11 के अंक कैसे पहुंच सकते हैं। दूसरी बात, पिछली बार कक्षा 11 के तो पेपर हुए ही नहीं थे, उनको सीधे प्रमोट किया गया था। तो ऐसे में अब क्या होगा, स्कूलों के पास डाटा अवेलेबल नहीं होगा और हो सकता है स्टूडेंट्स का शोषण भी हो। बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें बहुत अच्छा फ़ायदा उठा सकते हैं, लेकिन बहुत ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका शोषण भी चालू हो जाएगा, क्योंकि यह आदेश जो है वो आधिकारिक तौर पे जारी किया गया है और पूरी तरीके से सत्य है। इसमें कहा गया है कि कक्षा 12 के परीक्षार्थियों के प्री बोर्ड एवं उनके कक्षा 11 के छमाही एवं वार्षिक परीक्षा का जो पूर्णांक और प्राप्तांक वेबसाइट पर अपलोड किया जाए, 28 मई की शाम तक हर हाल में अपलोड कर दिया जाए। तो ऐसे में आपने देखा था जैसे कक्षा 10 के स्टूडेंट्स को नंबर और प्रमोशन में अच्छे नंबर दिलाने के नाम पर काफ़ी ठगी की गई थी। तो ऐसे में देखना होगा कक्षा 12 के स्टूडेंट्स के साथ क्या होता है। अगर आपको किसी भी तरीके से एक्स्ट्रा कोई शुल्क कोई मांगता है तो आप अपनी आवाज़ को दबाइएगा मत, आप उसे ज़रूर उठाइएगा, पूरा सपोर्ट रहेगा। तो आप किसी प्रकार से इसमें परेशान नहीं होना है। आपके हो सकते हैं अंक अब अपलोड किए जाएंगे, लेकिन बात आती है कि क्या अगर परीक्षा करानी है तो उसको लेकर के क्या निश्चय हो रहा है, अगर नहीं करानी है तो उसको लेकर के भी एक कंफर्मेशन होना चाहिए, जिससे हमारे स्टूडेंट्स जो है वो मानसिक रूप से परेशान ना हो। सुबह कोई और न्यूज़ की निकल आती है, दोपहर कोई और न्यूज़ है, शाम को कोई और न्यूज़ है। ऐसे में स्टूडेंट्स क्या करें, किस हिसाब से पढ़ें और तैयारी कैसे करें, सारी बातें जो है वो 30 मई तक क्लियर हो जाएंगी। 30 मई तक आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि प्रमोशन होगा या परीक्षा होगी। क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों को प्रमोट किया जाएगा या दोनों की परीक्षा होंगी। अभी क्लास टेंथ भी पूरी तरीके से निश्चिंत नहीं हो पाया, क्योंकि कोई फाइनलाइज्ड अभी ऑर्डर तो या आदेश तो आया नहीं है कि उन्हें कहा जा सके कि हाँ अब उनकी परीक्षाएं नहीं होंगी।
कयास लगाए जा रहे हैं। तो कक्षा बारह के जितने स्टूडेंट्स हैं अभी आप ऑब्जेक्टिव प्रश्न ही तैयार करें और साथ साथ में हमने कहा कि तीस मई तक आपको पूरा पता चल जाएगा कि प्रमोट होना है, क्योंकि बहुत सारे हमारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो यह आवाज़ उठा रहे कमेंट बॉक्स में कि प्रमोट होना चाहिए। अगर कक्षा दस आप प्रमोट कर रहे हैं तो बारह भी प्रमोट करनी चाहिए। अब आगे एक बात और आपको बता दें कि परीक्षा कैंसिल तब हो सकती है कक्षा बारह की, एक ही कंडीशन, ये तो मांगे ही गए हैं, चूँकि डाटा जब रहेगा तभी आगे कोई काम सोचा जा सकता है। तो ये डाटा मांगा गया है बोर्ड परीक्षा के द्वारा, तो इसको लेकर के अभी से आपको ये नहीं सोच लेना है कि आपकी परीक्षा नहीं होगी, क्योंकि इस डाटा से परीक्षा का कोई इतना बड़ा महत्व नहीं है। ये डाटा इसलिए है कि बाई चांस अगर परीक्षा नहीं ली जाती है तो उनके पास डाटा है और वो ये कदम उठा सकते हैं। परीक्षा किस कंडीशन में नहीं होगी ये आपको क्लियर कर देते हैं। तो परीक्षा सिर्फ एक ही कंडीशन नहीं होगी कि अगर जून के बाद से तीसरी वेव स्टार्ट होती है बीमारी की, और तीसरी वेव चूँकि हम जानते हैं कि हम बच्चों को, स्टूडेंट्स को जितना भी सेव रख पाएंगे तीसरी वेव से उतना ही अच्छा होगा, ये बहुत ही घातक होगी। और ट्वेल्थ की जो यूथ है वो एक हिसाब से पावर है हमारे इंडिया की, तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होगा थर्ड वेव से स्टूडेंट्स को बचाना। तो ऐसे में अगर परीक्षा करानी है सरकार को, मैं तो यही कह रहा हूँ, तो लगभग अगर सारे देश में देखते हैं तो एक करोड़ के आसपास स्टूडेंट्स होंगे और इतनी वैक्सीन अवेलेबल है सरकार के पास, ऐसा नहीं है कि वैक्सीन नहीं है। तो जिन भी स्टूडेंट्स का आपको पेपर लेना है उनका वैक्सीनेशन पहले से करवा दीजिए, एक महीना पहले से, और इसके बाद आराम से परीक्षा लीजिए, कोई टेंशन नहीं है। लेकिन आप ऐसे ही मौत के मुंह में परीक्षार्थियों को झोंक नहीं सकते। बाकी कोई अपडेट आती है तो हम आप तक पहुंचाएंगे। जो भी वीडियो आएगी वो सटीक होगी, कोई भी फेक वीडियो मैं नहीं पहुंचाता हूं, तो इसको लेकर के आप निश्चिंत रहिए। Thank you.